जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite education channel study exam academy पर। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि इसी प्रकार की रेगुलर क्लासेस आप सभी को मिलती रहें। तो आज के टॉपिक का नाम है मध्यकालीन भारत का इतिहास। तो चलिए आज के प्रश्नों की शुरुआत करते हैं। तो पहला प्रश्न है, कुतुब मीनार किस प्रसिद्ध शासक ने पूरा किया था? A Qutubuddin Aibak, B Iltutmish, C Firoz Shah Tughlaq, D Alauddin Khilji. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? बी इल्तुतमिश ने पूरा किया था। अगर क्वेश्चन में आ जाए कि कुतुब मीनार का निर्माण किसने शुरू करवाया था तो उसका राइट ऑप्शन क्या होगा? ध्यान रखिएगा क्वेश्चन में फ़र्क है। अगर क्वेश्चन में शुरू आ जाए कि शुरू किसने करवाया था, इसका निर्माण किसने शुरू करवाया था, तो उसमें इसका राइट ऑप्शन क्या होता? ए कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। लेकिन अगर फिलहाल ये पूछा हुआ है कि पूरा किसने करवाया था तो इसमें इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? इल्तुतमिश। अगर क्वेश्चन में ये आ जाए कि इल्तुतमिश के बाद, मतलब इनकी डेथ के बाद पुनर्निर्माण किसने करवाया था, अगर क्वेश्चन में ये आ जाए इल्तुतमिश रहने दो, अगर क्वेश्चन में सिर्फ ये भी आ जाए कि कुतुब मीनार का पुनर्निर्माण किसने करवाया था या फिर दुरुस्त किसने करवाया था, तो इसका राइट ऑप्शन क्या होता हमारा? सी फिरोज शाह तुगलक। लेकिन अगर क्वेश्चन में सिर्फ पूरा करवाया था तो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा हमारा? बी इल्तुतमिश। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न, लाल बख्श की उपाधि किस शासक को दी गई थी? किसकी उपाधि? लाल बख्श की उपाधि। A Iltutmish, B Balban, C Razia, D Qutubuddin Aibak. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? डी कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से वह दिल्ली का सुल्तान कौन था जिसकी मृत्यु पोलो खेलते हुए खेलते समय हुई थी? तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, बताइए। A Qutubuddin Aibak, B Alauddin Khilji, C Firoz Shah Tughlaq, D Ghiyasuddin Tughlaq. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? ए कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। या फिर अगर क्वेश्चन में ये भी आ जाए कि चौगान खेलते समय, चौगान खेलते समय कौन सा खेल? चौगान, तो पोलो को ही हम चौगान के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो चौगान भी अगर क्वेश्चन में आ जाए तो इसमें इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए कुतुबुद्दीन ऐबक। कौन सी ईस्वी में हुई थी? तो 1210 ईस्वी में हुई थी, 1210 ईस्वी में हुई थी। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। उत्तरी भारत की प्रथम मुस्लिम महिला कौन थी? A Razia Sultan, B Mumtaz, C Noorjahan, D इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? ए रजिया सुल्तान।
कब से कब तक इन्होंने शासन किया था? तो कब से कब तक? 1236 ईस्वी। कौन सी? 1236 ईस्वी से 1240 ईस्वी तक। ठीक है, 1240 ईस्वी तक इन्होंने दिल्ली सल्तनत पर शासन किया। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। मोहम्मद गौरी विजित प्रदेशों की देखभाल के लिए निम्नलिखित में किस विश्वसनीय जनरल को छोड़कर गया था? तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? सी, कुतुबुद्दीन ऐबक। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? ए अल्तमश की, बी कुतुबुद्दीन ऐबक की, सी नसीरुद्दीन की, डी बलबन की। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? ए अल्तमश की। ठीक है, अल्तमश की मतलब ये अल्तमश किसका बचपन का नाम था? इल्तुतमिश का। किसका? इल्तुतमिश का बचपन का नाम क्या था? अल्तमश। ठीक है, फिर क्योंकि क्यों था ये? तो ऐतिहासिक फारसी भाषा की पांडुलिपि पांडुलिपियों में क्या होता था कि आमतौर पर चिन्हों को छोड़ दिया जाता था, इसलिए 19वीं से 20वीं शताब्दी में शताब्दी के विभिन्न लेखकों ने इल्तुतमिश के नाम को अल्तमिश या फिर अल्तमश के रूप में पढ़ा था। ठीक है, तो इसलिए इनका बचपन का नाम क्या था? अल्तमिश, सॉरी अल्तमश या फिर अल्तमिश। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पहले बलबन किस सुल्तान का प्रधानमंत्री था? A Nasiruddin, B Qutubuddin Aibak, C Behram Shah, D Aram Shah. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? ए नसीरुद्दीन। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। दिल्ली सल्तनत का राज्यकाल कब समाप्त हुआ? ए बारह सौ अंठानवे ईस्वी में, बी बारह सौ छब्बीस ईस्वी में, सी पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, डी सोलह सौ ईस्वी में। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? बी पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसको शक्तिशाली सैन्य बलों के एक समूह चिहालगनी के विनाश का श्रेय दिया गया था? A Balban, B Qutubuddin Aibak, C Iltutmish, D Razia Sultan. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? ए बलबन। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चंगेज खान ने जलालुद्दीन का पीछा जलालुद्दीन का पीछा करते हुए किसके शासनकाल में भारत की सीमाओं पर आक्रमण किया था?
तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? बी इल्तुतमिश। ठीक है, इनके बचपन का नाम अल्तमस। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। दिल्ली के खिलजी सुल्तान कौन थे? ए मंगोल, बी अफगान, सी तुर्क, डी एक जाट कबीला। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी, एक तुर्क थे वो। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। मदुरई तक सफलतापूर्वक बढ़ने वाला दिल्ली का जनरल कौन था? A Khizr Khan, B Muhammad Ghori, C Malik Kafur, D Muhammad bin Tughlaq. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? सी मलिक काफूर। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। स्वयं को दूसरा सिकंदर या फिर सिकंदर ए सानी कहने वाला सुल्तान कौन था? A Balban, B Alauddin Khilji, C Muhammad bin Tughlaq, D Sikandar Lodi. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? अलाउद्दीन खिलजी, यानी कि B option is the correct option. चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। किसके शासनकाल में सबसे अधिक मंगोल आक्रमण हुए? A Balban, B Alauddin Khilji, C Muhammad bin Tughlaq, D Firoz Shah Tughlaq. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो इसका भी राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? अलाउद्दीन खिलजी। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। मोहम्मद बिन तुगलक निपुण था कौन सी कला में, कौन सी मतलब किस काम में? तो ए कला में, बी संगीत में, सी सुलेखन में, डी दर्शन में। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? डी दर्शन करने में वो निपुण था। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सुल्तान वंश की विशालतम स्थानीय सॉरी स्थायी सेना जिसका भुगतान सीधा राज्य द्वारा किया गया था, बनाई थी किसने? ए इल्तुतमिश ने, बी अलाउद्दीन खिलजी ने, सी मोहम्मद बिन तुगलक ने, ए सिकंदर लोदी ने। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? अलाउद्दीन खिलजी ने। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। दिल्ली के किस सुल्तान ने एक रोजगार विभाग, एक दान विभाग और एक परोपकारी चिकित्सालय की स्थापना की? A Firoz Shah Tughlaq, B Muhammad Tughlaq, C Alauddin Khilji, D Balban. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? फिरोज शाह तुगलक, जो कि हमारा राइट ऑप्शन क्या होगा? ए। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? A Iltutmish, B Alauddin Khilji, C Muhammad bin Tughlaq, D Balban. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? सी मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सन तेरह सौ उनतीस और तेरह सौ तीस के बीच किसने तांबे के सिक्कों के रूप में प्रमाण स्वरूप मुद्रा प्रचलित की थी? A Alauddin Khilji, B Ghiyasuddin Tughlaq, C Muhammad bin Tughlaq, D Firoz Shah Tughlaq. तो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? सी मोहम्मद बिन तुगलक। इससे याद आया मुझे, किसी ने कमेंट किया हुआ था कि जो हमारा स्वर्ण मुद्राएं किसने सबसे पहले भारत में चलाए थे? भारत में नहीं, मतलब किसने चलाए थे? तो उसका राइट ऑप्शन क्या होना था? भारतीय यूनानी। ठीक है, मैंने बताया था इसका, भारतीय यूनानी स्वर्ण मुद्राएं किसने चलाए थे? तो भारतीय यूनानी बता, बत, बताया था मैंने। ठीक है, लेकिन कुछ बच्चे ये कमेंट कर रहे थे कि इसका राइट ऑप्शन क्या होगा, कुषाण। कुषाण लोगों ने मतलब कुषाण ने चलाए थे, तो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? राइट ऑप्शन यही होगा, भारतीय यूनानी। चूँकि अगर क्वेश्चन में ये पूछ दे कि स्वर्ण मुद्राएं, शुद्ध स्वर्ण मुद्राएं किसने चलाए थे, तो उसमें होता कुषाण शासकों ने चलाए थे। ठीक है, अगर क्वेश्चन में सिर्फ ये पूछे कि स्वर्ण मुद्राएं किसने चलाए थे, तो उसका ऑप्शन होगा भारतीय यूनानी ने। ठीक है, इसको समझो। ठीक है, अगर क्वेश्चन में सिर्फ स्वर्ण मुद्राओं की बात की जाए तो यही आएगा भारतीय यूनानी। अगर वहाँ पे आप कुषाण शासकों ने चलाए थे ये ऑप्शन करके आओगे तो वो ऑप्शन गलत होगा। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। दिल्ली के निम्नलिखित सुल्तानों में से किसे इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण बताया है? A Balban, B Alauddin Khilji, C Muhammad bin Tughlaq, D Ibrahim Lodi. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? सी मोहम्मद बिन तुगलक। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ठीक है, किस कारण से मोहम्मद बिन तुगलक असफल व्यक्ति था? ए वह विक्षिप्त था, बी वह व्यवहारिक राजनेता नहीं था, सी उसने राजधानी दूसरे शहर को बनाया, डी उसने चीन को साथ उसने चीन के साथ युद्ध किया। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? वह व्यवहारिक राजनेता नहीं था, सिर्फ इसी के कारण से वो, वो असफल व्यक्ति था। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। किस वंश के सुल्तानों ने सबसे अधिक समय तक शासन किया था? किस वंश, अब जिसको पता होगा कब से कब, मतलब कब कितने से कितने ईस्वी तक कौन सा वंश चला था, उसी को आया ये प्रश्न। तो देखिए खिलजी वंश कब से कब तक चला था? तो 1290 से 1290 ईस्वी से कब तक चला था? 1320 ईस्वी तक। कौन सा वंश? खिलजी वंश। ठीक है, फिर तुगलक वंश कब से कब तक चला था? तो तुगलक वंश चला था 1320। नोट कीजिए, ये क्वेश्चन में ऐसे भी आ सकता है कि इस ये वंश कब से कब तक चला था, तो इसमें आपको टिक करना होगा। तो तुगलक वंश कब से कब तक चला था? 1320 ईस्वी से 1414 ईस्वी तक चला था। कौन सा वंश? तुगलक वंश। फिर दास वंश कब से कब तक चला था? तो 1206 ईस्वी से 1206 ईस्वी से कब से कब तक? 1290 ईस्वी तक, 1290 ईस्वी तक। और फिर लोदी वंश कब से कब तक चला था? बताइए, लोदी वंश कब से कब तक चला था? तो लोदी वंश चला था 1450 ईस्वी से 1526 ईस्वी तक चला था। कौन सा वंश? लोधी वंश। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? बी, जो कि ज़्यादा अधिक समय तक चला था। और सबसे कम समय तक कौन सा वंश चला था ये मुझे आप कमेंट करके कमेंट सेक्शन में बताएंगे, क्योंकि मैंने सारे वंशजों का वो पीरियड बता दिया था। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। लोधी वंश की स्थापना किसने की थी? A Ibrahim Lodi, B Sikandar Lodi, C Bahlol Lodi, D Khizr Khan. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? सी, जो कि बहलोल लोदी ने लोधी वंश की स्थापना की थी। ठीक है, फिर कौन सा वंश दिल्ली वंश का आखिरी वंश है? कौन सा वंश दिल्ली वंश का आखिरी वंश है? ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो कौन सा वंश है? लोधी वंश। लोधी वंश ही दिल्ली वंश का आखिरी वंश है। ठीक है, फिर लोधी वंश का अंतिम शासक का क्या नाम था? लोधी वंश का अंतिम शासक का नाम क्या था? इब्राहिम लोदी। क्या था? इब्राहिम लोदी। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस शासक ने सिंचाई तथा लोक निर्माण कार्य पर पर्याप्त ध्यान दिया था? तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? सी, फिरोज शाह तुगलक ने। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आगरा नगर की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? बताइए। A Firoz Shah Tughlaq, B Muhammad bin Tughlaq, C Alauddin Khilji, D Sikandar Lodi. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? डी सिकंदर लोदी। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? अभी तुरंत बताया, इब्राहिम लोदी। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। बहमनी राज्य की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? ए अहमद शाह प्रथम, B Alauddin Hasan, C Mahmud Gawan, D Firoz Shah Bahmani. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? अलाउद्दीन हसन। ठीक है, अलाउद्दीन हसन बी। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। कुतुब मीनार का जैसे हम आज उसे देखते हैं अंततः पुनर्निर्माण किया गया था किसके द्वारा? देखिए आ गया ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो मैंने फर्स्ट क्वेश्चन कराया था उसमें पूछा गया था सिर्फ कि उसका पूरा, पूरा किसने करवाया था कुतुब मीनार को। अब इसमें पूछ दिया गया कि पुनर्निर्माण किसने करवाया था, तो इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा हमारा? D option is the correct answer, Firoz Shah Tughlaq द्वारा पुनर्निर्माण करवाया गया था। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
चांद बीवी डैश की शासक थी। ए अहमदनगर की, बी बीजापुर की, सी सतारा की, डी गोलकोंडा की। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? ए अहमदनगर की। ठीक है, अहमदनगर कहाँ पर है बताइए? अहमदनगर महाराष्ट्र में, और यहाँ के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित बहमनी शासकों में से बीजापुर में प्रसिद्ध गोल गुंबज का निर्माण किसने किया था? A Mohammad Adil Shah, B Mohammad Gawan, C Yusuf Adil Shah, D Ismail Adil Shah. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Mohammad Adil Shah. A option is the correct answer. चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से वह स्थान कौन सा है जहां विश्व का सबसे बड़ा गुंबद गोल गुंबद स्थित है? तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका राइट ऑप्शन क्या होगा हमारा? डी बीजापुर। चलिए अगले प्रश्न की ओर चल, चलते हैं। बहमनी राजाओं की राजधानी क्या थी? A Gulbarga, B Bijapur, C Belgaum, D Raichur. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा हमारा ए गुलबर्ग। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हम्पी, तिरुवनमले, चिदम्बरम, श्रीरंगम, तिरुपति आदि में मंदिरों के सामने की ओर बने हुए रायगोपुरम का निर्माता कौन था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? बी कृष्णदेव राय। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रसिद्ध मुस्लिम शासिका चांद बीबी निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित थी? A Bijapur, B Golconda, C Ahmednagar, D Berar. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? सी अहमदनगर। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। विजयनगर के मध्यकालीन नगर को आजकल क्या कहते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? सी हम्पी। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। विजयनगर के शासकों में सबसे महान किसे माना जाता है? A Krishnadevaraya, B Veer Narsingh, C Sadashiv Raya, D Ram Rai. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? कृष्णदेव राय, जो कि हमारा ए है। A option is the correct answer. चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? A Sher Shah, B Humayun, C Babur, D Akbar. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? सी बाबर। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। विजयनगर के शासकों ने प्रोत्साहित किया कौन कौन सी लैंग्वेज को, कौन कौन सी भाषाओं को? तो बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? C is the correct answer. Tamil, Telugu और संस्कृत को। तेलुगु कहाँ पे बोली जाती है? कमेंट सेक्शन में बताइए। तेलुगु भाषा कौन से राज्य में बोली जाती है? तो आंध्रा में या फिर तेलंगाना में कौन सी भाषा बोली जाती है? तेलुगु भाषा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
विजयनगर का प्रथम शासक कौन था जिसने पुर्तगालियों के साथ संधि की? A Harihar, B Bukka, C Devaraya द्वितीय, डी कृष्णदेव राय। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? डी कृष्णदेव राय। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। विजयनगर के गौरव के भग्नावशेष और इसकी वास्तुशैली के ऐतिहासिक महत्व का स्थान अब कहाँ देखा जा सकता है? तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? बी हम्पी। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तराइन का युद्ध कौन से वर्ष में लड़ा गया था? कल मैंने बताया था। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? सी ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में लड़ा गया था। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। विजयनगर निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर स्थित है? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस नदी के तट पर स्थित है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा बी वाराणसी में हुआ था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी बात भक्ति आंदोलन और सूफी आंदोलन में साझी नहीं है? ए ईश्वर के प्रति निजी प्रेम, बी मूर्ति पूजा। कौन सी पूजा? मूर्ति पूजा। टाइपिंग गलत हुआ है, मूर्ति पूजा। सी रहस्यवाद, डी तीर्थ स्थानों की यात्रा। तीनों की बात तो की गई थी भक्ति आंदोलन में, लेकिन कौन सी बात नहीं की गई थी? तो वो हो जाएगा मूर्ति पूजा। B option is the correct answer. चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। महाराष्ट्र का महानतम भक्ति कवि कौन था? A Ramdas, B Tukaram, C Namdev, D Eknath. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी तुकाराम। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित दार्शनिकों और उनके दर्शन समूहों में से गलत जोड़ा ज्ञात कीजिए। तो इसका गलत जोड़ा कौन सा है? ध्यान से क्वेश्चन को देखिए। तो इसका गलत जोड़ा ये हो जाएगा सी चैतन्य का विशिष्ट अद्वैत से, ये गलत जोड़ा है, बाकी सारे तो सही हैं, बाकी सारे सही हैं, ये गलत है। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। श्रृंगेरी, बद्रीनाथ, द्वारका और पुरी में चार मठ स्थापित किए गए थे, किसके द्वारा? ए रामानुज द्वारा, बी अशोक द्वारा, सी आदि शंकराचार्य द्वारा, डी माधव विद्यारण्य द्वारा। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? सी आदि शंकराचार्य द्वारा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। मेवाड़ के राजघराने से संबंधित प्रसिद्ध भक्ति संत या फिर था या फिर थी, तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? सी मीराबाई, मेवाड़ के राजघराने से संबंधित। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
अजमेर में किस सूफी फकीर की दरगाह है? A Baba Farid, B Qutubuddin Bakhtiyar Kaki, C Moinuddin Chishti, D Khwaja Bahauddin. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा बताइए, इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी मोइनुद्दीन चिश्ती। अजमेर को, अजमेर का मान लो जैसे राजस्थान का मक्का किसे कहा जाता है? राजस्थान का मक्का, राजस्थान का मक्का किसे कहा जाता है? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं, राजस्थान का मक्का किसे कहा जाता है? तो अजमेर को ही कहा जाता है। राजस्थान की अंडे की टोकरी भी अजमेर को ही कहा जाता है। जो लोग पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं, Rajasthan Police Constable की, तो राजस्थान की अंडे की टोकरी किसे कहा जाता है? अजमेर को। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारत में चिश्ती आंदोलन को किसने संस्थापित किया? A Nizamuddin Auliya, B Salim Chishti, C Sheikh Moinuddin Chishti, D Hamiduddin Nagauri. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? सी शेख मोइनुद्दीन चिश्ती। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसका संबंध सूफी संतों के साथ है? A Tripitaka, B Dakhma, C Khanqah, D synagogue. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? सी खानका। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारत में सबसे प्रमुख सूफी पूजा गृह कहाँ पर है? A Pandua, B Bidar, C Ajmer, D Shahjahanabad. तो इसका राइट ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? सी अजमेर में। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था? ये शायद कल मैंने पढ़ाया था। A Mahmud Ghazni, B Mohammad Ghori, C Iltutmish, D Qutubuddin Aibak. जो इन्फॉर्मेशन दी थी ना मैंने कल कि सोमनाथ पर किसने आक्रमण किया था, जिसने इन्फॉर्मेशन को भी लिखा होगा उसे इस प्रश्न का उत्तर आता होगा। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? महमूद गजनी ने। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सूफी परंपरा में पीर से क्या आशय है? ए सर्वोच्च ईश्वर, बी सूफियों का गुरु, सी सफी सफी सभी सूफी संतों में सर्वश्रेष्ठ, डी सूफियों की आस्थाओं के लिए लड़ने वाला परंपरावादी शिक्षक। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? बी सूफियों का गुरु। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से दिल्ली का अंतिम सुल्तान कौन था? A Sikandar Lodi, B Daulat Khan Lodi, C Rana Sanga, D Ibrahim Lodi. तो इसका राइट ऑप्शन अभी कुछ देर पहले बताया था, डी इब्राहिम लोदी। ठीक है, फिर उसके बाद कल मैंने एक क्वेश्चन कराया था, कौन सा शिलालेख प्रयाग प्रशस्ति के नाम से जाना जाता है, कराया था।
कराया था, तो जिसने ध्यान से सुना होगा तो उसमें मैंने जल्दीबाजी में कौन सा आंसर बता दिया था, उसमें मैंने हरी वो कुछ और ही बता दिया था, उसका मेहरौली शिलालेख बताया था। तो उसका जो राइट ऑप्शन होगा उसको करेक्ट कर लेना, इलाहाबाद, इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख। कौन सा शिलालेख? इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख को प्रयाग प्रशस्ति के नाम से जाना जाता है। कुछ बच्चे मुझे बता रहे थे, तो उसमें हरि हरिसेन द्वारा लिखित यह शिलालेख समुद्रगुप्त की उपलब्धियों का वर्णन करता है। कौन सा शिलालेख? कौन सा शिलालेख? इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख, इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। कृष्णदेव राय ने हम्पी में कृष्ण स्वामी मंदिर बनवाया था। यह इस समय किस राज्य में स्थित है? A Karnataka, B Kolkata, C Jammu और कश्मीर, डी केरल। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? ए कर्नाटक। ठीक है, चलिए आज के क्वेश्चंस को यहीं पे समाप्त किया जाता है। आशा है कि आपको ये लेक्चर काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट करना ना भूलें, लाइक भी दे दीजिएगा। चलिए थैंक यू.